सत्कुरु की साधी निवाजी, प्यारी सासंगजी, प्यार और सत्कार से कहना धान निरंकार जी, बोलिए सत्कुरु माता सुदिक्षा सविंदर हर देव जी माहराज की जै सत्कुरु निरंकार दातार के चर्नों में दासी यही अशीरवाद मांगती है कि सचे वाजशा जो भी हमें कहीं से भी कुछ सीखने को मिल रहा है हम इन बातों को करम रूप में ढालते चले जाएं और आप जी के अशीरवादों के हकदार बनते चले जाएं इसी तरह हम सब आप जी से अशीरवाद लेते जाएं दासी यह एक स्टोरी पढ़ रही थी तो दासी को अच्छी लगी है दासी आप जी के साथ शेयर करने जा रही है यह स्टोरी भले ही संसारिक है लेकिन इससे हमें यही सीखने को मिला है कि जब घर के हमारे बड़े बजूरक समझदार होते हैं तो वो हर एक रिष्टे को संभाल कर रखते हैं किसी भी रिष्टे को टूपने नहीं देते हैं इसलिए घर में बड़ों का समझदार होना बहुत जरूरी है जिनके घर में बड़े समझदार होते हैं बड़े बजू वीना जी सुबह से अपने बहु रागिनी को देख रही थी कि उनकी बड़ी बहु रागिनी काफी उदास है, सावन का महिना चल रहा है, तीज का त्योहार भी आने वाला है, इसलिए वेह अपनी दोनों बहुँ को साज सिंगार का समान और सारे कपड़े की शोपिंग कराना चाती थी, वीना जी का मानना था कि बहु बेटियां घर की लक्षमी होती है, पहन ओड कर ही अच्छी लगती है, उनको अपनी बहुँ का रूखा सुखा सा रहना पसंद नहीं आता था, खुद भी तो बड़े सलीके से सुबह ही त्यार होकर बैठ जाती है, घर पर भी ऐसे रहती हैं कि कितनी ही बाहर लोग पूछते थे, कितनी बाहर लोग पूछते थे, आप कहीं जा रही है, क्या इस तरहें आप सलीके से थ्यार होकर बैठी हैं, तो उनका कहना होता था, मैं कहीं नहीं जा रही, घर पर भी मैं सही तरीके से रहना चाहिए, उनकी बड़ी बहु पहुरागिनी जब शादी होकर आई थी, कितनी जंचल थी, हर समय अपनी धुन में बगन रहती थी, लेकिन जब से उसकी मम्मी इस दुनिया से गई है, वे काफी अनमनी सी हो गई है, दुख भी तो कम नहीं था, एक बेटी ही जानती है, मा के ना होने का दुख, मा से माय का ब पहुत रहते हैं, वैसे भाईया भी कम अच्छे नहीं थे, रागिनी के भाईया भी बहुत अच्छे थे, लेकिन जब रागिनी के पिता जी इस दुनिया को छोड़ गए, तब उसके दोनों भाईयों में प्रोपर्टी को लेकर कुछ जगड़ा चला था, खान दान की इज जगड जो इतने बरसों से बनी हुई थी, भाई भाईयों के जगड़े में डूब रही थी, वीना जी ने बहुत मना किया था आपनी वहु को, कि वह अपने भाईयों के जगड़े में न पड़े, लेकिन रागिनी को अपना छोटा भाई ज्याधा ही पसंद था, इसलिए बीना कुछ होने समझे, उनका बीच बचाव करने वह पहुँच गई, बड़ा भाई और भाबी वैसे तो रागनी की बहुत हिज़त करते थे, लेकिन रागनी जी द्वारा छोटे भाई का पक्ष लेने के कारण, बड़े भाई की तरब से भी मन मुटाब हो गया था, वैसे फरज तो अधिकतर बड़े भाई ने ही निभाए थे, छोटा भाई तो केवल अधिकारों की ही बात करता था, पान साल हो गए हैं, बेहन भाईयों की बिगडे हुए, गलती तो दोनों तरफ से ही हुई थी, पर रिष्टा तो बेहन भाईयों का ही खराब हुआ ना, पर रिष्टे मन से शर्दा भाव से सिंधारा भेजती थी, अपनी खुशी से सिंधारा भेजती थी, लेकिन जगड़ा ऐसा हुआ कि सब को छूट गया, राकी भी छूट गई, सावन का सिंधारा भी छूट गया, सारे त्योहार भी छूट गए, छोटा भाई तो फोरण मे जाकर सैटल हो गया एक तरीके से वीना जी की बहु का मायका छूट ही गया वीना जी के मायके से तो सावन की डलियां अभी तकाती है वैसे कोई कमी नहीं है उनके यहां वीना जी खुद अपनी बहु को सारा सामान दिला देती है लेकिन मायके से आई हुई सावन की डलियां की खुश्बू कुछ अलग ही होती है क्योंकि उसमें मां की देहरी की खुश्बू होती है वीना जी अपनी बहु के पास जाकर अपना हाथ उसके सीर पर रखते हुए बोली बेटी कब तक उधास रहोगी ऐसे खून के रिष्टे ऐसे नहीं छोड़े जाती है अगर तुम्हारा भाई भाबी तुम्हें मनाने के लिए नहीं आ रहे तो तुम ही उन्हें फोन मिला लो प्यार तो तुम दोनों में बहुत था केवल बाहरी बातों के कारण मन मुटाब हो गया है तुम्हें याद नहीं वीना जब तुम्हारी शादी हुई थी तो तुम्हारा बड़ा भाई कितना रोया था और तुम्हारी भावी भी हमेशा कितनी हिच्चत करती थी सबकी हमारे याद से कोई भी उनके घर चला जाता कितना मान सम्मान किया जाता था तुम्हारे माएके में यहां तक तुम्हारी मा के जाने के बाद भी उन्होंने कोई कमी नहीं छोड़ी हमें इतना प्यार दिया तुमने ही भाईयों के जगड़े में पढ़कर अपना रिष्टा खराब किया था अभी कुछ नहीं बिगड़ा है हमारे भारत देश में यह ती त्युहार इसलिए ही बनाए गए है कि यह रिष्टे जुड़े रहें राकी आने वाली है तुम त्युहार लेकर चली जाना कोई बना नहीं करेगा तुमें जो दरत तुमने अपने दिल में छुपा कर रखा है वह दूर हो जाएगा जो भाई बेहन हमेशा एक दूसरे को इतना प्यार करती है एक समय के बाद ऐसा क्या हो जाता है कि उनमें बन पुटाव पैदा हो जाता है अपनी सास की बाते सुनकर रागनी जी की आँखों से आसू हा जाते है वह अपनी सास से गले लिपट कर बहुत रोने लगती है मानू जैसे वह एक छोटी सी बच्ची हो आज उसकी सास का सम्मान रागनी जी की नजर में और भी बढ़ गया उसने तो हमेशा से यही सुना था कि सास की बुराईया ही की जाती है लेकिन उसकी सास ने तो यहां मा का स्थान ले लिया था वह भी तो चाहती थी अपने भाईयों की कलाईयों पर राखी बांधना रागनी जी भी तो चाहती थी अपने भाईयों की कलाईयों पर राखी बांधना कितने प्यार सी वेरक्षा बंधन का त्युहार करती थी जब तक अपने भाईयों को राखी बांध नहीं देती थी नाश्ता तक भी नहीं करती थी कितनी चाहत थी उसकी बुआ शबसुने की जो उसके माईके जाने पर उसके बतीजे बतीजी उसको चारों तरफ से घेरे रखते थे अब वह अपने हंकार को छोड़ कर तोटे हुए रिष्टों की डोरी को फिर से जोडने की कोशिश करेगी राकी के कच्चे धागों से उसने अपने भाई को फोन मिलाया फोन उठाते ही उसकी आवाज सुनते ही रागनी के भाई का गला भराया दोनों भाई वहन अपने किले शिक्वे कहते रहे रागनी रोने लगे उसने अपने भाई से कहा भाई पाँच साल से वह राकी का इंतजार कर रही है रागनी की भाबी ने कहा देदी आप इंतजार कर रहे हैं हम भी सामन की डलिया का इंतजार कर रहे हैं अपनी देदी को देने के लिए अब सब गिले शिक वेदूर हो गए है रागनी के भईया भावी तीज पर सिंधारा देने आ गए अब रागनी जी भी अपनी पसंद की राखियां बड़े मन से खरीद रही है कुछ राखि तो उसने अपने हाथ से भी बनाई है पांच साल का सुना पन जो दूर हो रहा है उसकी सास की समझदारी से बिगड़ते रिष्टों की नाव को कोई संभाल ले तो रिष्टे कभी तूटे नहीं और जिनके घर में इतनी समझदार बड़े बजुरक होते हैं वो हमेशा संभाल कर रखते हैं उन्हें तूटने नहीं देते हैं आओ हम भी सत्कुरु निरंगार्दातार के चर्नों से यही आशीरवाद मांगे है सचे पाशा हमें भी सुमत बख्षना हमारे घरों में भी इसी तरह का प्यार हो इसी तरह हमारे बड़े बजुरक हमें प्या देते रहे हम भी उनका मान सम्मान करते चले जाएं और इसी तरह अपने घर को स्वरक बनाएं यह स्वरक हो मेरे घर में भी जो स्वरक है तेरे दर्माता मंतिर सा लगे मेरे घर हैं आगन यह ऐसी रह्मत करता आता में सचे पाश्या जब आप जी सुमत बख्षते हो सत्ग देते हो सद विचार देते हो सद मारक दिखाते हो तो सारे घर स्वरक बनते चले जाते हैं आप की किरपा के बिना कुछ भी नहीं हो सकता है आप जी कि जब किरपा हो जाती है तो खुशियां ही खुशियां हो जाती है मंगल ही मंगल हो जाता है तूडते हुए रिष्टे भी जूट जाते हैं आप जी समरत हो घटगट वासी हो आप जी सब कुछ कर सकते हो हे समरत परमात्मा हे निरगुन निरंकार तू करता है जगत का तू सब का आधार तू ही सब का सहारा है तू ही सब के कारजरास करने वाला है है सचेप आइशा हर एक जीव के उपर अपना मेहर भरा हात रखना मेहर भरी नजर रखना किसी को भी कोई मुश्किल की कड़ी ना दिखाना खाली बोल मेरे रहे जान बोलना इना बोलना उते आ जाए जिन्दगी दो तोलना है सचेप आशा हम जो भी बोल सुन रहे हैं पढ़ रहे हैं सुना रहे हैं इन बोलों के उपर हम अमल भी कमाते चले जाएं और इस तरह आप जिसी अशीरवाद भी लेते चले जाएं बोलो के संग करम जूड जाए तो उस जन की क्या बात है कहते हैं कि बोलो के साथ सथ अगर करम भी हो तो फिर उस इनसान का तो कहना ही क्या वे तो हमेशा भगवान के नजदीक ही रहता है वे भगवान का अशीरवाद पाता चला जाता है सद्कुरू माताजी इसी तरह हम सब पर अपनी रह्मत भाई रखना बरसा दाता सुख बरसा आंगन यांगन सुख बरसा मेरे सचे वाश्या हर घर में सुख ही सुख हूँ सबी ये जो तिहार अगे संसारिक तिहार भी आ रहे हैं ये भी सबी खुशी खुशी मनाएं जैसे सामन का मीहना चल रहा है तीज का तिहार आएगा राकी आएगी रक्षाबंधन आएगा जो जो भी परव तिहार हमारे भारत में होती हैं ये सबी मिल जुल कर मनाएं और सद्कुर के अशीर वादों के पात्र बने हसी खुशी ये जो रक्षा बंदन का त्यार है ये भी भाई बेहन सबी मिल जुल कर मनाएं सचा पाशा सबी को इतनी खुशियां बखशे सबी भाईयों के लंबी उमर हो सभी बेहनों की लंबी उमर हो सभी के घर में इसी तरह हैं हसी खुशी के तिहार भी हो और सभी इसी तरह सेवा सिम्रंससंग के रंग में भी रंगे रहें बगती भरा जीवन संतों जिये जाएं सत्संग सेवा सिम्रंस सदा हम करते ही जाएं है मेरे दातार सिच्चे बाश्या ये असली जो खजाना सिवा सिम्रंसस्थंका है ये हमारे जोली में पादेना ये ही हमारे काम आना है ये रामरतंधन जो है ये इस दुनिया में भी हमारी साहिता करता है और रामरतंधन ही फिर इस शरीर को छोट जाने के बाद भी प्रलोग में भी हमारे काम आएगा इसलिए जितना भी हो सके हम इसको इकट्ठा करते चले जाएं और सद्कुरू से यही अशीरवाद मांगे कि है दातार सचे बाश्या यह आपजी की किर्पा से ही हो सकता है इसी तरह चर्णों से चोड़ के रखना तेरे चर्णा देदास्त है तो तेरा विश्वाश दिन रात मंग दे मेरे मालिक दिन त्याल जिस तरह आटूट विश्वाश बना है इसी तरह आपजी के चर्णों में आटूट विश्वाश बना रहे कोटिन कोटिन भारा आपची के चर्णों में हम आपची का शुकराना करते हैं जो भी आपची हमें खाने पीने पहनने रहने के लिए दे रहे हैं जो भी आपची के किरपा से हम ये किर्याएं उटना बैटना खाना पीना चलना फिना सोना जागना ये किरयाए कर रहे हैं मेरे माली के सब आपची के किरपा से हो रही है इसी तरह आपची सब को तंदरुस्ती बखशना और सबी को तन मंधन से माला माल करना ताकि सबी तन से भी सेवा करें मन से भी करें और धन से भी संतों की सेवा में अपना योगदान दें जीवन लगाएं और परमार्द के काम करें प्रोबकार के काम आएं ये जो मनुश्य जनम है ये बड़ी मुश्किल से चुरासी लाग यूटियों के बाद मिला है इसे क्यों ही ना गवाएं इसे हम एक एक पल का सदू प्योग करते चले जाएं सत्कुरू के किरपा से ही ये सब हो सकता है और सत भाव से इसके चलनों में समर्पित हो जाते हैं तो फिर ये शर्दा समर्पण वाली भामना हमारे मन में जरूर लाते हैं और जो हम चाहते हैं सेवा सिमर्ण ससंग करना वो भी ये फिर हम करने का हमें करने का बल बखषते हैं सास संगर जी ये विचार करते हैं बहुत से गल कार्टी